इस वक्त की एक एहम खबर आरक्षण पर सुप्रीम कोट ने बड़ी टिपड़ी दी है आरक्षण मौलिक अधिकार नहीं है ये सुप्रीम कोट ने कहा है दरसल एक मामली की सुनवाई के दौरान सुप्रीम कोट ने ये टिपड़ी दी कि आरक्षण मौलिक अधिकार नहीं है आरक्षण को लेकर आई एक याचिका के बाद सुप्रीम कोट ने ये टिपड़ी की है कि आरक्षण कोई मौलिक अधिकार नहीं है तो सुप्रीम कोट ने एक मामले के सुनवाई के दोरान एक एहम टिपड़ी की और कहा कि आरक्षण एक मौलिक अधिकार नहीं है एक याचिका के सुनवाई को खारिच करते हुए सुप्रीम कोट ने ये एहम टिपड़ी की है DMK, AIA DMK और CPIM ने एक व्याचिका दायर की थी सुप्रीम कोट में ये अर्जी लगाई गई थी आरक्षन बुनियादी अधिकार नहीं है इस मामले में सुप्रीम कोट ने ये सक्त टिपड़ी की है तो ये अर्जी आई थी DMK, AIA DMK और CPIM की तरफ से सुप्रीम कोट ने इस अर्जी पर सुनवाई करने से इंकार किया और साथ ही एक सक्त टिपड़ी की की आरक्षन एक बुनियादी अधिकार नहीं है जादा जानकारी के साथ DMK संबदाता महेश गुपता इस वक्त हमारे साथ जुड़ गए है महेश एक बेहत सक्त और एहम टिपड़ी सुप्रीम कोट द्वारा यह बिलकुल साथ है कि सविध्ण के अंदर मॉली का पक्ता को देना ही देना है भाव की चीजे हैं वह सुअभशां के तोर पर दी गई है भी है जैसे कि इस मामले में ऐक चान है अरक्षन हमेशा time to time extend किया जाता है कि सुविधा है कि गरीब लोगों को पिशे वर्फ को लोगों को स्वाजी कोर से उठान के लिए आर्थी वूत उठान के लिए इन सुविधाओं को देने के लिए जो है सुविधा जो दी गई है यह मौली का थिकार के दाएरे में नहीं आ सब्सक्राइब निया Zee News एब अब बेतर फीचर्स के साथ हिंद्य अंग्रेजी के साथ साथ देश के अन्य भाशाओं में भी भारत और दुनिया की तमाम खबरों का अनूठा कलेक्शन अपनी पसंद के मुताबिक सेट करे हों स्क्रीन पर अपने फेवरिट सेक्शन साथ ही हमारे एडिटर्स द्वारत चुनि हुई दिन की बड़ी और खास खबरें देखे Zee News लाइव कभी भी कहीं भी मनुरंजन और सूचना से भरपूर वीडियोस